हेलो फ्रेंड्स राधे राधे जैसरी कृष्णा फ्रेंड्स देखे आज हम यह लेकर आए है टू कलर यह डार्क मरजेंटा है और यह है वाइट यह देखे बहुत सोट फाल यह वह लोती है इस टाइप की तो आज हम इन टू कलर से बनाएंगे अपने चार और पांच नंबर लड़ो गुपाल जी के लिए पहुत प्यारी सी ड्रेस इसके लिए हमने यहाँ पर दस नंबर की निडल का यूज किया है दिखाई नहीं दिया शायद यह देखिए और यहाँ पर हमने फंदे डाले हैं 20 फंदे हमने इसमें डाले हैं अगर आपको थोड़ी सी फिटिंग म बनाएंगे इसको 11 नंबर सलाई से बना लीजिए हमने यह पर दस नंबर की सलाई लिए है चार नंबर के अगर आप थोड़ी फिटिंग में चाहिए तो आप 11 नंबर की सलाई यूज कीजिए नहीं तो आप 10 नंबर की सलाई से ही बना सकते हैं 4 और 5 को अच्छे से आ जाए है तो इसकी नैक का बॉर्डर बनाएंगे सबसे पहले इसको हम उल्टा बनाएंगे दोनों साइड से तो यह इसकी फर्स्ट रो है इसकी सीधी साइड आएगा तो फर्स्ट रो हम देखे इस तरह से बना लेते हैं उल्टी लास्ट वाला फंदा देखें कैसे बनाएंगे लास्ट वाले फंदे का दोनों साइड से ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है अगर आपको फिनिशिंग के रेस्ट चाहिए तो इसका ध्यान रखना होगा धागा पीछे करेंगे चाहे तो आप इसी सलाई में इस फंदे को सीधा बुन लीजिए न तो इसको धागा पीछे करके आप इस तरह से उतार लीजिए और जो आगे सलाई बिनाएंगे इसमें आप इसको उल्टा बुन लेजिए दोनों तरीके से सेम फिनिशिंग आएगी बहुत अच्छी तो देखें यहां पर इसमें बुन लेते हैं एक लाइन सी बन जाएगी साइड में चैन जैसे तो बहुत ही प्यारी लगती है तो यह थोड़ा सा ध्यान रखने वाली बात होती है कि हम लास्ट वाले फंदे को कैसे बुनते हैं यह डिपैंड करता है हमारे ईपर अक बार बनाकर देखें आप खुद पता चलेगा कि लास्ट वाले फंदे को बनाने से इस तरह बनाने से क्या होता है यह देखे इस साइड का भी हम लास्ट वाला फंदा धागा पीछे करेंगे इसको हम सीधा बुन लेंगे यह देखें बुन लियाता सीधा तो यह देखिए इसकी थर्ड रो है सीधी साइड से इसको भी हम यहां से उल्टा बनाएंगे तो यह तीन सलाईयां हमने यहां पर इस तरह से कम्प्लीट कर ली बनाते हुए तीनों हमने तीनों सलाईय उल्टी उल्टी बनाई है दोनों साइड से धागा पीछे करेंगे और यहां पर यह फंदाय से उतार लेंगे क्योंकि हमें धागा चेंज करना है तो यहां से हम यह फंदाय से उतार लेते हैं यह देखिए सीधी साइड पर दो लाइन इसमें आ और यहां से हम यह color change करेंगे white, अब यह दोनों धागे हम यहां पर इस तरह से दबा लेंगे, इसके साथ, यह देखिए, साइड में अगर इनकी हम नोट लगाते हैं तो यह किनारी से फिर दिखाई देते हैं, पहले हम इनको दबा लेंगे और जो बाद में एक्स्ट्रा थोड़े से बच जाएंगे, इसके हम कट कर देंगे, यह देखिए, देखिए, यहां से इस तरह से finishing आएगी, तो यह 4th row है, उल्टी साइड से, इसको हम इस तरह से complete कर लेते हैं, उल्टा ही बनाते हुए, और 5th row होगी सीधी साइड से, उसमें हम फंदे बढ़ाएंगे, तो देखिए, यह row हमने complete कर ली, चार सलाइएं इसकी complete हो चुकी है, अब इसमें हम फंदे बढ़ाएंगे, आज हम जो चोली बनाएंगे, उसको हम बनाएंगे जाली से, हमें इसमें चार जगे जाली देनी होगी, अब देखिए सीधी साइड से इसको हमें कैसे बनाना है, यह फंदा ऐसे उतारेंगे, धागा हम उपनी साइड लेकर आएंगे, और दो फंदे उल्टे बना लेंगे, यह तीन फंदे हो गए बोडर की, फिर हम धागा पीछे करेंगे, और एक फंदा सीधा बुन लेंगे, यह तोटल हमने चार फंदे बना लिए, फ्रेंट साइड के हैं यह, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हो गए, अब धाग अपनी साइड लेकर आएंगे, और इस फंदे पर जाली डालेंगे, धाग अपनी साइड रखके, फंदा सीधा बुन लेते हैं तो देखे, जाली य और अपनी साइड दागा लेकर, एक, दो, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, यह देखे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हो गए, फ्रेंट साइड के, इन में से हमने एक तो उतारा, दो फंदे उल्टे बुने बोडर के, और यह चोथा फंदा जो है, यह बुना सीधा, त यहां भी और यहां भी, तो यह दो फंदे हमारे यहां पर बढ़ जाएंगे, यह दो फंदे हमने बनाए हैं बाजू के, देखे, लाश्ट में जो दो फंदे सीधे हैं, यह बाजू के, अब इस फंदे पर जाली यहां भी और यहां भी, धागा अपनी साइड इस फंदे प दागा अपनी साइड है, चार फंदे बुन लेंगे, एक, दो, तीन, चार, ये फंदे हो गए, बैक साइड के, फिर दागा अपनी साइड, अब इस फंदे पर यहां भी जाली, यहां भी, तो दागा अपनी साइड रखके, एक जाली, फिर दागा अपनी साइड और दो फंद इसे देख हो जाईगे औलगा देखे अभी हमएंगी और यह पिर भी प्रोच टाला जाईगे अनुमें दॉन तो पंढ़ती है नलस सिद्धा देखे हो छ़ई दो नावम पर इसे दरने गेंगे प्बाहती हो दो परपा ग। जाली के बाद एक फंदा सीधा धागा अपनी साइड दो फंदे उल्टे धागा पीछे लास्ट वाला फंदा सीधा तो देखे फीप तरो हमने इस तरह से कंप्लीट कर लेगे अब उल्टी साइड से इसके सिफ्ष्टरो बना लेते हैं एक फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे तो इस सिफ्ष्टरो इसके हम कंप्लीट कर लेते हैं और बनाएंगे इसके सेवंद तो कुल मिलाकर देखे इसमें चार जगे जाली डलती है अगर हम चोली बनाते हैं चार जगे जाली दो-दो डलेगी तो टोटल आठ फंदे इसमें सी जाली दी है दो ही दी है दो यहां दो यहां दो यहां और दो यहां तो आठ फंदे यह बढ़ गए अब इसके सेवंद रो बना लेते हैं यह फंद ऐसे उतारेंगे दो फंदे उल्टे यह तो हो गए बोडर वाले फंदे अब यह फंदा सीधा था पहले एक फंदा था अब अब हमारे पास यहाँ पर दौ हो जायेंगे, एक हे जाली वाला, तो दो फंदे यह सीधे, टोटल पांच फंदे हो गए, अब दाग अपनी साइड लाएंगे, यह देखें, न। पंदा के लिए दिखाए दिया है, चार फंदे बाजू के हो गए धाग अपनी साइड अब इस फंदे पर दोनों साइड जाली तो एक जाली फिर धाग अपनी साइड अब ये दूसरी जाली बनाएंगे और बैक साइड के फंदे बुनेंगे तो पहले चार फंदे थे अब आठ हो जाएंगे दोनों साइड से ए और ये छे अब इस फंदे पर दोनों साइड जाली यहां भी यहां भी धागा अपनी साइड फंदा सीधा फिर धागा अपनी साइड अब ये बाजू के चार फंदे हैं इनको गनाएंगे एक दो तीन चार फिर धाग अपनी साइड अब इस फंदे पर फिर से जाली एक जाली धाग अपनी साइड ये दूसरी जाली फंदा सीधा एक फंदा दो दो फंदे सीधे धाग अपनी साइड दो फंदे उल्टे और लास्ट वाला फंदा सीधा जब हम यह फंदा थोड़ा साथ ध्यान से बुने तो इस तरह से दोनों साइड से इसमें चेन बन जाएगी तो देखे हमने इसकी साथ सनाया कम्प्लीट कर ली है और दो जालियां हमने इसमें आपको डाल कर दिखाई है अल्टी साइड से पूरा उल्टा बुन लेते हैं और फिर से जहां जहां इसमें जाली डाल लेते तो हमें इसमें तोटल पांच जालीय डालनी दो तो हम बता चुके हैं कि टीन गाल लेते हैं, फिर आपको दिखाते हुआ यह देखेंगे न देगे ने उसमें हमने बना लीक है। चाहिते हो गए हैं और हर एक जाली डालते हैं। इसमें आट फंदें बड़ते के स्विवाइटी जाहिएके बढ़ते हैं। 40 फंदें स्विवा तो ले यदेखें। आब इसकी करेंगे दो ते काफी हैं। अब हम इनको डिवाइड करेंगे आके पीछे के पार्ट और बाजू के फंदों में तो देखें कि इस तरह से इसके लेंद भी एक बार दिखा देते हैं अगर हम किसी और तरीके से फंदे बढ़ाते हैं तो भी हमें इतनी ही लेंद चाहिए जितनी इसकी है यह देखें डेड अब देखिए एक फंदा ऐसे उतारेंगे दो फंदे उल्टे बटन पट्टी के बोटर के तीन फंदे हो गए अब सीधे होनेंगे चार पांच छे साथ आठ नो और यह देखिए यह जो फंदा जिस पर हमें जाली डाली थी दस दस फंदे हम यह बनाएंगे फ्रेंट अब देखिए जो यह जाली वाला फंदा है इसको हम रखेंगे बैक में और इसको रखेंगे फ्रेंट के फंदों में और जो बीच के फंदे हैं इन पर हम बाजू बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारे बारे बारे फंदे हैं यह देखिए एक दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, अब यही से वापिस हो जाएंगे, एक, यह बारे फंदे ही हमें बुन लेने हैं अब, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, और यह बारे, यह देखिए, दो सलाई हैं इसके हमने बना ली हैं अब यह तीसरी सलाई बना लेते हैं सीधी साइड से, एक फंदा तो ऐसे उतार लेंगे, और पूरी सलाई हम सीधी बना लेंगे, यह इसकी थर्ड रो है, सीधी साइड से, अब उल्टी साइड से इसकी फोर्ट रो बनाएंगे, इस अब अब यह तारेंगे, और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे, यह इसकी फोर्ट रो हो जाएगे, अब सीधी साइड पर आ गए, सीधी साइड से यह फंदा ऐसे उतारेंगे, और इसकी फिप्ट रो बना लेंगे, यह फंदा हमने उतार लिया, यह देखिए, फिप्ट रो हमने कम्प्लीट कर लिया, यह फंदा मैसे उतार लेंगे, क्योंकि यह से हमें कलर चेंज करना है, तो पांच सलाई कम्प्लीट हो चुकी है, पांच सलाई के बाद हम उल्टी साइड से इसमें कलर चेंज करेंगे, यह देखिए वाइट दागा हमने कट कर लिया है अब ये धागा लेंगे और ये फंदा था हमने बिना बुने छोड़ दिया था इसको हम बुन लेंगे इस तरह से और ये दोनों धागे इसके साथ दबा देंगे ये इसके 6 त्रो है उल्टी साइड से इस तरह से ये पूरी सलाई कंप्लेट कर लेते हैं और देखे धागे भी इसके हमने दबा दिये हैं यहाँ पर कि छे सलाईयां इसके हमने कंप्लेट कर ली अब ये फंदा ऐसे ही उतार लेंगे और धाग अपनी साइड लेकर आएंगे इसके 7 रो बनाएंगे इसको हम सीधी साइड से उल्टा बनाएंगे 7 रो है सीधी साइड से इसको हमें उल्टा बना लेना है अब उल्टी साइड से एर्थ रोज की उल्टी बनाएंगे यह फंदा हमने ऐसे उतार लिया और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे तो हमने यहां पर इसकी आठ सलाईय कम्प्लीट कर ली है अब देखे सीधी साइड पर है पहले इसकी एक बार लेंध हम चेक कर लेते हैं दो इंच है इसकी दो सलाईय हम और बना लेते हैं अगर आपको दो इंच चाहिए तो आप यहां पर इसको बंद कर दीजिए सीधी साइड से बंद कर सकते हैं यह फंदा ऐसे उतार लेंगे और फिर धाग अपनी साइड लेकर आएंगे फंदा उतारने के बाद इसकी नाइंतरो बना लेते हैं सीधी साइड से यह भी हमें उल्टी ही बनानी है इसकी नाइंतरो कंप्लीट हुई अब उल्टी साइड से टैंतरो बना लेंगे और इसको भी उल्टा ही बनाएंगे तो बाजू के लिए हमने यहां पर दस सलाईयां बनाकर इसकी कंप्लीट कर ली है यह कलर हमने चेंज करने के बाद इसमें देखे चार सलाईयां इस कलर से बनाई हैं दो लाइने आ गई हैं बोडर की उल्टी उल्टी सेडी साइड पर अब यहां से इसको हम बंद कर देंगे, दो फंदों का एक किया, फिर ये फंदा वापिस, फिर दो का एक फंदा वापिस, इस तरह से करते हुए सारे फंदेश के हम बंद कर देते हैं, फिर आपको हम दिखाते हैं, यह देखें, इसकी लेंद एक बार हम चेक करेंगे, सवा दो इंचे एक पॉइंट जादा है अगर आपको इसमें दो सलाईया कम करनी है तो आप कर सकते हैं ज्यादा नहीं करेंगे क्योंकि यह बाजू फिर बहुत लंबी हो जाती है कि तो इतनी बाजू इसके हमने बना कर कम्प्लीट कर ली है अब यह द्हागा इसका कट कर देंगे अगर यह 10 सलाईयों की बाजू बनाएं अगर आप 8 सलाईयों की भी बनाते हैं तो भी कोई प्रोब्लम नहीं क्योंकि अब करदा हम इसमें काफी होगी अब देखे बैक साइड के फंदे बुन लेंगे और यहां से हम इसमें यह कलर चेंज करेंगे यह वाइट धागा लेंगे देखे दो तीन फंदे तो हम धागे को डबल करके ही बना लेंगे क्योंकि धाग अच्छी से यहां पर सैट हो जाएगा नोट हमें लगानी नहीं पड़ेगी इस तरह से अब जो बचेगा धागा इसको हम इस तरह से इसके साथ दबा देंगे एड़िस्ट कर देंगे यहां प बेकसाइड के फंदे हम काउंट करके बताते हैं एक दो टीन चार पांच छे साथ आट नोग दस ग्यारे बारे तेरे चौदें पंदरे और यह फंदा भी बेकसाइड के फंदों में लेंगे । उले तो बनाएंगे देखे हिए फंदा वने बैकसाइड में लिया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, बारे फंदे हमने यहां पर बाजू के ले लिए, अब यहीं से वापिस हो जाएंगे और इन बारे फंदो को ही बुन लेंगे, जैसे हमने दूसरी बाजू बनाई है ठीक, उसी तरह से बाजू इसकी बना लेते हैं, बनाने के बाद फिर आपको हम दिखाते हैं, यह देखे, यह बाजू बिसकी हमने बना ली है, अब जो दूसरी साइड के, फ्रेंट साइड के फंदे हैं, इनको हम बुन लेंगे, यहां से हम यह वाइट कलर का धागा इसमें लगा लेंगे, यह देखिए, इस तरह से, और यह सारे फंदे हम बुन लेंगे, यह दागा लगा लिया, और यह सारे फंदे बुन लेते हैं, अब बाजू तो हमने इसकी अलग बना ली है, देखिए, दो फंदे बनाएंगे उल्टे, और लास्ट वाला फंदा बना लेंगे सीधा, यह देखिए, अब उ और यह दिखें, यहां से हम दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे, एक इस साइड से लेंगे और दो का एक बना लेंगे, एक फंदा हम इसमें दूसरे साइड से कम करेंगे उल्टी साइडसे में दो फंदे कम हो जाएंगे तो इसके बाद हम इसमें फंदे काउंट करते हैं पताते हैं कितने फंदे यह ये देखिए उल्टी साइड से हमने इसको बना लिया है अब हमारे पास Bennyा टोटल 34 इ। मूंे पर आ गए हैं इसकी चार सलाईगी बनाकर बना लेते हैं सिथी साइड से इ। उल्टी साइड थिछ चार सलाइआं बनाने के पाद भी आपको दिखाती है जो बोर्डर है साइडवाला यह ऐसे ही बनेगा तीन-तीन फंदो का यह देखिए इसकी हमने चार सलाइआं बनाकर कंप्लीट कर ली है और इसकी लेंद आपको दिखाते हैं सवा दो इंच है, अब इसको और नहीं बनाएंगे चोली को, अब देखे इसको हमें कैसे बनाना है, सवा दो इंच इसकी लेंथ हो गई है, अब यहां से फंदे बढ़ाने शुरू करते हैं, एक फंदा ऐसे उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, और यह दो फंदे बनाने के बाद धागा अपनी साइड रखके, यहां पर हम फंदा सीधा बुन लेंगे, फिर धागा अपनी साइड फंदा सीधा, फिर धागा अपनी साइड फंदा सीधा, इस तरह से यहां पर हम जाली डालते हुए, इसमें फंदे उल्टी साइड से इसके उल्टी सलाई बनाएंगे तो दो सलाईआ हम बना लेते हैं लास्ट में दो फंदियां ऐसे बना लेंगे एक उल्टा और लास्ट वला सीधा यह देखें दो सलाईआ कम्प्लीट कर लिया सीधी साइड से फंदे बढ़ाएं उल्टी साइड से उल्टी हुँआना हैं जब में दो लाइन कर तो राइन के बनाने के पाद फिर आपको इसमें दिखाएंगे की हम दूसरी बार फंदे कैसे बढ़ाएंगे हमें एक बार फंदे और बढ़ाने हैं अभी देखे हमने इसके चार सलाईयां बनाकर कंप्लेट कर लिया है इस तरह से दिखाई दे रहा है पोटर सा अब इसमें फिर से फंदे बढ़ा लेते हैं दूसरी बार एक फंदा ऐसे उता सब्सक्राइब दाग अपनी सपासा मैं को अपनी सफ था यहifl करने के बाद इसका इल्टी सबस्क्राइब बना लिंगे और वह बनाकर फिर आपको सब्सक्राइब reck ocasional कि में ध्यांने देखिए कि जैसे ने हमने यहां आपर यह सीध्थी साइड से टीज़ीं, आपको देखा देरहें यह बनाई है यह से बनाई है यहां यहां एक अद кров in और चाराई ये ऑना गूण को भी समर दों, सोळवे दो लाईने हम भना लेते हैं नहीं चार लाईयां जैसे यह यहां भनाई सेम तरीके से दोनु मादा से उल्टी उल्टी फीर इस तेसरी बार फंदे %. हमने चार सालाईया इसके बनाकर कंप्लीट कर ली है दो फंदे बढ़ाई वर्लाश में चार सलाईया दोनों साइड से उल्टी-उल्टी अब तीसरी बार फंदे बढ़ाएंगे एक पंदा उल्टा के एक एक सी उतार ख़्या sépla एक उल्टा इसके बाद कि धागा अपनी साइड एक फंदा सीधा एक दो तीन चार चार फंदे बुन लिए फिर धाग अपनी साइड फिर चार फंदे एक दो तीन चार चार फंदों के बाद हमें जाली बनानी है चार फंदे सीधे बुने फिर धाग अपनी साइड लिया और फिर चार फंदे सीधे हो गई जाली देखे दो तीन चार फिर धाग अपनी साइड फिर चार फंदे एक दो तीन और यह चार इस तरह से पूरी सलाई कंप्लीट कर लेते हैं हर चार फंदों के बाद एक जाली बना तो यह दो सलाईयां बना लेते हैं फिर आपको हम इसमें डिजाइन डाल कर बताएंगे यह देखे तीन बार इसमें फंदे बढ़ा चुके हैं और फंदे नहीं बढ़ाएंगे टोटल फंदे हमारे पास इसमें 155 है 55 फंदे हैं अब यहां से डिजाइन इसका शुरू करते है यह लास्ट वाला फंदा देखे हमने बिना बुने छोड़ लिया था इसको हमने ऐसी उतार लिया था क्योंकि हम यहां से कलर चेंज इसका करना है तो थोड़ा सम एक्स्ट्रा धागा लेंगे ताकि पीछे की साइड इसकी बाद में नोट लगा दे नहीं तो जो नोट है सा इसकी साइड लेकर आएंगे एक दो तीन चार पांच पांच फंदे ऐसे उतार लिया थागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे जब धागा हमने यह लेकर आना है तो थागे को हम लूजी लेकर आएंगे टाइट हमने नहीं लाना है फिर धागा अपनी तेप पांच दागा पीछे ठां सीधा चाटा पंधा हमें सीधा बनाना है the second 3 mom ohgin nahi pays arg si अची इन candy हर्फ अपर फुड्वल्य उटार लेने हैं थीन स्था Google chap शुक देशे च्वकें जेश्ण दागा करके सीधा बनाएंगे के सट्व बनाया प्र दागा अपनी साइड uh कर लेते हैं लास्ट में देखते हैं हमारे पास कितने फंदे बचेंगे डिजाइन को हमें एडजस्ट करना है तो इसको बना लेते हैं पूरी सलाई बना ली है शुरू में हमारे पास यहां पर दो फंदे हैं जिनको हमने वर्जेंटा से बनाया है लास्ट में हमारे पास तीन फंदे बच गए हैं तो एक हमने बुन लिया दो फंदे हमारे पास एक्स्ट्रा है तो यहां पर देखें हम दो का एक कर देंगे क्योंकि गेरा चोटा नहीं पड़ना चाहिए चोटा तो यह अब भी नहीं पड़ेगा 155 फंदे हैं दो फंदे कम होंगे 53 फंदे इसमें रह जाएंगे आप दो फंदे कहीं बढ़ा भी सकते हो तो यहाँ पर हम देखिए इसको इसके उपर से गिरा देंगे एक फंदा तो यह कम हो गया और फिर दो का एक कर लेंगे तो लास्ट में भी हमारे पास दो ही फंदे बची है हमारा डिजाइंग एड़ेस्ट हो गया है यह देखिए अब यह फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सलाई हम सीधी उल्टी साइड से उल्टी साइड से सारे फंदे हमें बून लेने हैं जो उतारे हैं वो भी जो बुना है वो भी तो उल्टी साइड से इसको बनाने के बाद सीधी साइड पर आएंगे और फिर आपको हम दिखाएंगे करते हैं इसको कमप्ले यह देखे इसकी दो सलाई हमने बना लिए एक सीधी साइड से पर आ गए हैं एक फंदा ऐसे उतार लेंगे एक फंदा हम बून लेंगे दो फंदे हो बे फिर धागा अपनी साइड लेकर आएंगे एक दो तीन चार पांच धागा पीछे यही वाला सीधा फिर धागा अपनी साइड एक दो तीन चार पांच धागा पीछे और जो फंदा सीधा था वो ही सीधा यह देखी हमें इसी तरह से इसकी चार सलाईयां कम्प्लेट करनी हैं एक कर चुके दूसरी पर अब हैं और इसके बाद दो सलाई और तो चार धागे आपको यहा आठ सलाईया बनाई है यानि चार धागे आगए हमारे पास एक दो तीन चार तो यह चार धागे आगए अब इनको हमें बुनना है और वाइट धागे यहां पर यूज़ करना है तो देखे कैसे दो फंदे हमने पहले बुने थे तो इनको तो हम बुन लेंगे इसी तरह से अब इस सलाईय में हम फंदे नहीं उतारेंगे हमें बुनना है तो देखे हमारे पास यह पांच फंदे हैं उतारे हुए तो दो इस साइड के बुनेंगे दो इस साइड के जो सेंटर वाला फंद फर्स्ट रुवाला इसको बूनेंगे सबसे पहले देखे क्या करना है नीचे से हम सलाई डालेंगे इस तरह से और जो यह देखि धागा दिख रहा है इसको हम इनके नीचे से निकाल कर ले जाएंगे जिस तरह से थोड़ा सा ध्यान रखना वा क्यों यह जो हूल है हमारी इस यहां पर देखिए एक, दो यह फंदा सेंटर में आ गया जब पांच फंदे आप मुनेंगे तो तीसरा फंदा सीधे वाला हो गया तीन, चार, पांच अब फिर से हम यह फर्स्ट वाला धागा उठाएंगे तो यह धागा हम देखिए इनके नीचे से उठाएंगे यह जो ओर धागे हैं इनको हम इस तरह से उपर करेंगे और इनके नीचे से निकाल कर सलाई पर डाल लेंगे और यहां पर इस फंदे को दो का एक बनाएंगे, धागा इनके पीछे इस तरह से गिर जाएगा फिर पांच फंदे बनेंगे एक, दो तीन, चार, पांच अगर आप करोशिया का यूज़ करती है तो वो बेस्ट है आप करोशिया ले और देखे इससे धागा छूटने के चांस नहीं रहते यह तीन धागे हम उपर लेंगे इस तरह से और जो यह फर्स्ट वाला धागा है उसको हम देखे इससे निकाल लेंगे सलाई पर डालेंगे और यहाँ पर इनको दो का एक बनाएंगे इस तरह फिर पांच फन दे एक, दो, तीन, चार, पांच फिर यह फर्स्ट वाला धागा इनके नीचे से हमें निकालना है तो देखे इस तरह बनाएंगे पूरी सलाई कीकपलीट करिए उल्पी साइड से उल्पी सलाई बना भी इन नहीं है वाइट कलर सी तो यह दो सलाईया बना लेते हैं इस देखे फिर से इसके हम सीधी साइड पर आ गये हैं एक फंद उतार लिया एक बुन लिया दो फंदे दो बॉर्डर के हम बनाई रहे हैं शुरू शे फिर एक दो दो फंदे और बुन लिये अब देखिए तीसरा जो फंदे इस पर हम ये धागा इसके साथ बुनते आ रही है तो दो धागे हम इस तरह से उठाएंगे चो तीसरा है सबसे नीचे वाला इसको यहां से इस तरह से निकालेंगे और इसी के साथ इसको हम दो का एक कर देंगे एक ही फंदे के साथ हमको यहां पर यह घटाना है इस तरह से यहां पर घटा लिया फिर देखिए एक दो तीन चार पांच पांच फंदे बुन लिए अब देखिए यहां पर इस फंदे के साथ हमने घटाया था पहले तो यहां से यह धाग हम निकालेंगे इस तरह से डालेंगे और दो कर एक बना लेंगे सबसे पहले हमने फर्स्ट रो वाला धागा लिया इसके बाद सेकेंड रो वाला फिर थर्ड वाला लेंगे फिर हम फूर्थ वाला जैसे हमने बनाया था उसी हिसाब से हम सुरूर से इनको उठाते जाएंगे पांच फंदे यहाँ पर बुन लेंगे और यह देखिए यह दो धागे हम उठा लेंगे और जो तीसरा धागा है इसके नीचे से निकालेंगे यहाँ पर इसको दो का एक बना लेंगे पिल्कुल सिंपल है बहुत आसान और सिंपल कोई जहनजट नहीं है इसमें एक दो तीन चार पांच बस थोड़ा सा ध्यान रखना है जब हम यह देखिए इस तरह से धागे उठाए तो हमारा धागा नीचे ना छूट जाए बस यह ध्यान रखना है धागे इसमें से निकल जाते हैं कहीं बार तो यह पूरी सलाई बना लेते हैं इसके बाद उल्टी साइड से सारी सलाई उल्टी डलेंगी अब देखिए जब हम सेधी साइड पर आएंगे हमारे पास दो ही फंदे हैं उपर वाला छोड़ कर जो दूसरा फंदा इसके नीचे से निकालेंगे फिर बना लेंगे लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचेगा फिर उसको बना लेंगे तो इस आरे धागे हम बना लेते हैं फिर आपको दिखाएंगे यह देखिए डिजाइन हमने पूरा कंप्लेट कर लिया है कुछ इस तरह से यह दिजाइन दिखाई देगा अब जैसे हमने यह दिजाइन इसमें बनाया है एक दिजाइन और बना लेते हैं यहां से कलर लगाएंगे और सेम तरीके से स्युरू करना है, जैसे हमने पहला डी जारी शुरू किया था, कि उसी तरीके से यहाँ पर शुरू करना है, दो फंदे सीधे बनाएंगे, धाग अपनी साइड, एक, दो, टीन, चार, पांच, पांच फंदे उतार लेंगे, छटा फंदा सीधा बुन लेंग फिर धागा अपनी साइड एक दो तेन चार पांच धागा पीछे फंदा सीधा इस तरह से बनाएंगे सेम वही तरीका है जो हमने यहां पर अपनाया था उसी तरीके से इसको बनाते हैं यह डिजाइन कंप्लीट करने के बाद आपको दिखाते हैं देखिए यह डिजाइन इस और नहीं बनाएंगे 16 सलाईयों में यह दो डिजाइन बनकर कंप्लीट हो गए हैं 16 सलाईयां यहां पर हमने बनाई हैं यह डिजाइन कंप्लीट होने के पाद दो सलाईयां दोनों साइड से हमने उल्टी उल्टी बनाएं देखिए सीधी साइड पर यह एक लाइन आ गई तो दो सलाईया हो गई white color से उल्टी उल्टी अब इसमें हम frill बनाएंगे यह देखिए एक फंदा इसको हम एक बार बुनेंगे और इसी फंदे को हम दूसरी बार बुन लेंगे दो बार बुन लिया धाग अपनी साइड लाएंगे अब यह दूसरा फंदा बुनेंगे यह इ फिर सेदी साइड पर आ गए एक फंदा ऐसे उतार लिया हर बार सेदी साइड से एक एक फंदा बढ़ जाएगा पहले दो फंदे थे अब तीन हो गए यह से वापिस होंगे हमने कई वीडियो में अपनी यह जालर बनानी सिखाई भी है यह देखिए एक फंदा ऐसे उतार तीन एक फंदा और बढ़ा लेंगे चार एक फंदा उतार लिया तीन फंदे उल्टे बुन लिये धागा करेंगे पीछे फर्स्ट फंदा ऐसे उतार लेंगे दो फंदे उल्टे बुन लेंगे धागा पीछे लास्ट वाला फंदा सीधा देखे फिर से यह फंदा ऐसे उतार लेंगे सीधी साइड पर आ गए एक फंदा उल्टा दो, तीन, चार एक फंदा हमने ऐसे ही उतारा था, चार फंदे उल्टे बुने, पांच फंदे हो गए टोटल, हर बार एक फंदा बढ़ता है सीधी साइड से, ये फंदा ऐसे उतार लेंगे, बीच के सारे फंदे उल्टे बनाएंगे, और लास्ट वाला फंदा हम बनाएंगे, बिल्कुल, ये देखे, लास्ट वाला सीधा, ये फंदा ऐसे उतार लिया, एक, दो, तीन, चार, पांच, एक फंदा उतार लिया, पांच फंदे उल्टे बुने, टोटल छे फंदे हो गए, यही से वापिस होंगे, एक फंदा ऐसे उतारेंगे, बीच के सारे फंदे उल्टे लास्ट वाला फंदा हम सीधा बना लेंगे एक फंदा ऐसे उतार लिया इसके बाद यह देखे एक दो तीन चार पांच छे टोटल साथ फंदे हो गए एक उतारा था छे बुने फिर यह फंदा ऐसे उतार लेंगे बीच के सारे फंदे उल्टे आप यह जालर कितनी भी फंदो तो नौ पर बना सकते हो जोशे पर शाथ पर बडाई चाहिए तो और यह बना सकते हो ऄह दिखे 1-2-3-4-5-6-7 साथ फंदे होगे 1 फंदा और ले लेंगे आठ आठ फंदों के हम यहां पर ही फ्रिल बनाएंगे एक फंदा उतार लिया 2-3-4-5-6-7 और एक फंदा और बढ़ा लेंगे आठ यही से वापिस हो जाएंगे कि फंदा ऐसे उतार लेंगे बाकी सारे फंदे उल्टे उनेंगे लास्ट वाला फंदा हम सीधा बुन लेंगे अब देखिए आठ फंदे हम बुन चुके हैं तो इनको घटा देंगे दो का एक बनाएंगे फिर ये फंदा वापिस लेंगे फिर दो का एक दो फंदे कम हो गए तीन चार पांच छे साथ और एक फंदा और यहां पर आठ देखिए एक फ्रिल हमने यहां पर यह बनाकर कंप्लीट कर ली है अब इसी तरह से इसके फ्रिल बनाते जाएंगे इस फंदे को एक बार बुना और इसी फंदे को दूसरी बार पुन लेते हैं फिर एक फंदा यह ले लेंगे अब हम दूसरी फ्रिल देखे कैसे बनाएंगे यह फंदा ऐसे उतारेंगे यह फंदा सीधा फिर से हमें एक फंदा बढ़ाना है एक फंदा ऐसे उतार लेंगे एक फंदा उल्टा ये दूसरा फंदा उल्टा ये इसे वापिस हो जाएंगे एक फंदा ऐसे उतारेंगे एक फंदा उल्टा लास्ट वाला फंदा सीधा बाकी तो देखे हमें सेम बनाना है जैसे यहाँ पर बनाई सेम तरीके से इसको बनाते जातें तो बनानेके बाद फीर आपको हम दिखातें ये देखे मैं फ्रिल् Lord हम ने इसकी बना ली है अब यहां से इसको सीड़ देतें यहां से यहहां से इहां तक सील देते चाह Vivヤag कर र Cordard करते हैं फिर आपको हम इसको दिखाते हैं यह देखे इसको कुछ प्रेट किया है ज्यादा कुछ नहीं बस थोड़े से मिरट लगाए है तो बहुत ही प्यारी सी ड्रेस बनकर तयार हो गई है आप किसी भी फेस्टेवल पर इसको पहना सकते हो जैसे कि अब काफी फेस्टेवल आएंगे यह देखिए और चार से लेकर तक के लड़ू बपाल के लिए जो इसका डायमेटर है काफी है अगर आपको बनानी है तो इसमें जैसे हमने चोली तो बनाई है चार और पांच नंबर की इसके साथ 6 7 और 8 6 7 और 8 तीनों नंबर की जो चोली है उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा आप वहां से चेक कर लीजे और झेरा इसका सीम तरीके से बना लीजिये सेम परwide जैसे यहां पर यह गेरा बनाया है उसी तरीके से आपको गेरा बनाना है वस चोली आपको बड़ी बनानी है तो नहीं आप तैयार हो जाएगी तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी अगली नए वीडियो में राधी- झाली